नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे। मैं हूं आपका मेंटर shivansh bhasin. सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि मंडे का ट्रेड सेटअप कैसा रह सकता है, निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर हमें क्या अपॉर्चुनिटीज लेकर चलनी है एंड स्टॉक्स कौन से ट्रेड करें जिसमें हमें फायदा हो सकता है। गाइस, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं करना चाहता हूं। एक वीडियो रात को 9 बजे अपलोड होने वाली है मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस के ऊपर। ये एक मास्टर वीडियो होने वाली है, एक एडवांस वीडियो होने वाली है जिस पे आप लोगों को सारी नॉलेज प्रोवाइड हो जाएगी एंड मैं अपनी खुद की भी स्ट्रैटेजीज को वहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। सो डेफिनेटली उस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। अगर आप लोगों को उस वीडियो का नोटिफिकेशन चाहिए तो नीचे आप सब्सक्राइब का बटन पे क्लिक कर सकते हैं जो कि आपको राइट हैंड साइड में दिख जाएगा वीडियो के नीचे, एंड उसके साथ आपको एक बेल आइकन दिखेगा। अगर आप बेल आइकन दबाएंगे तो आप लोग हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन पा पाएंगे। एक और अनाउंसमेंट मैं करना चाहूँगा, मैं, अ, कॉल्स प्रोवाइड कराना दोबारा स्टार्ट करा रहा हूँ। मैं जिस तरीके से देख रहा था कि आप लोग Telegram Channel पे देख रहे थे कि वहाँ पर मैं डेली प्रोवाइड करा रहा था, तो मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आए थे कि सर आप जो बाय करते हो, not intraday, not swing, not options, not futures, जो आप बाय करते हो, चाहे आप दिन में एक करते हो, चाहे आप दो दिन में एक करते हो, बट जो तरीके से आप बाय करते हो वो हमें बताइए स्टॉक्स, एंड हम उन्हीं पे ट्रेड करना पसंद करेंगे। तो उसी के लिए मैंने ये स्टार्ट करा है। एंड अगर आप लोगों को और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, अ, WhatsApp Number मिल जाएगा, आप उस WhatsApp Number पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सारी क्वेरीज प्रोवाइड हो जाएंगी। जो ये जो थर्सडे आने वाला है, जो लास्ट एक्सपायरी होगी, उसी एक्सपायरी पे हम लोग बात करने वाले हैं, उसी एक्सपायरी से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो आपके पास 4 दिन है, आप 4 दिन में रजिस्टर कर सकते हैं, अपनी सीट बुक कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को फर्स्ट स्टॉक का नाम बता देता हूं, that is IndusInd bank. IndusInd bank का ये डेली चार्ट्स मैंने ओपन कर रखा है एंड इस डेली चार्ट्स पे सबसे पहले जो आज मैं वीडियो अपलोड कराने वाला हूँ, आज जो मेरी अपलोड हो रही है video multiple time frame analysis की, उसके बेसिस पे आज मैं आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा बहुत दिखाऊंगा। आप यहाँ थोड़ा बहुत देखेंगे, पूरी वीडियो समझेंगे, आपको 110% सब समझ में आ जाएगा। तो let's start. सबसे पहले मैं यूज करता हूँ 50 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ठीक है। अ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको देखना है, कोई भी मूविंग एवरेज यूज नहीं करते अभी, अभी हम लोग बिल्कुल सिंपल चलते हैं। सबसे पहले आप देखिएगा ट्रेंड क्या है डेली चार्ट्स पे। The trend is very positive. जो डेली चार्ट्स पे ट्रेंड है वो पॉजिटिव है। हम लोग क्या देख रहे हैं, uh, it's continuously making higher highs and higher lows. यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि एक अच्छी खासी upside I and right now it's halting. यहाँ पर ये हॉल्ट कर रहा है, पॉज ले रहा है, एक हम लोग कह रहे हैं एक्यूमुलेशन स्टार्ट हो सकती है, ठीक है। So let's go to hourly time frame and वहां पर आपको और क्लियरली शो हो जाएगा। सी, यहाँ पर आप बहुत इजीली देख सकते हैं, this is the particular resistance, this is the resistance, this is the resistance. Multiple time ये रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, ठीक है। फर्स्ट टाइम इसने यहाँ पर रेजिस्टेंस को फेस करा, सेकंड टाइम करा, थर्ड टाइम करा, फोर्थ टाइम करा एंड फिफ्थ टाइम करा। आप एक चीज नोटिस कर रहे होंगे कि जब भी रेजिस्टेंस को टेस्ट कर रहा था, जो क्लोजिंग होती है, क्लोजिंग हमें इस लाइन के ऊपर देखने को नहीं मिली, ठीक है। अब ये वाली कैंडल आप देख रहे हैं, इस कैंडल की क्लोजिंग हमें ऊपर की साइड देखने को मिली है। सो यस, यहां पर एक बाइंग आ सकती है डेफिनेटली अगर ये प्राइस आप नोट करिएगा गाइस, बाय अबव, ठीक है, बाय अबव 1075, 1075 के ऊपर आप लोग एक बाय सेटअप को जनरेट कर सकते हैं। आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो आपका स्टॉप लॉस होगा 11 पॉइंट्स का एंड आपका जो टारगेट होगा वो होगा वन इस टू, अ, टू का, ठीक है, वन इस टू टू का आप रख सकते हैं या फिर आप one is to one point five का stop loss, uh, risk to reward ratio रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हो गया। अब आपको बता दिया कि आपकी एंट्री कहां पर है और आपका स्टॉप लॉस क्या होगा और आपका बाय प्राइस क्या होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जो हमारा है that is, just wait a second, मैंने नोट करे हुए थे सारे stocks. Yes, the next stock is UPL. UPL के ऊपर फर्दर स्टडी करते हैं एंड चेक करते हैं। So let me open a daily time frame. Daily time frame पे भी हम लोग एक चीज ऑब्जर्व कर रहे हैं that this particular stock is making higher highs and higher lows and continuously वो एक अप ट्रेंड पे ट्रेड कर रहा है। एक चीज मैंने और ऑब्जर्व करी जब मैंने इस पर्टिकुलर स्टॉक को देख रहा था कि यहां पर इसने एक रीटेस्ट फॉर्म करा है। आप यहां देख सकते हैं this is a retest, ये एक रेजिस्टेंस था, एग्जैक्ट इस रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक करा एंड ब्रेक करने के बाद यहां पर अब ये पॉज कर रहा है। आप देख रहे हैं यहां पर ये पॉज कर रहा है। अब यहां से एक अपसाइड मुझे देखने को मिल रही है। सो एक बढ़िया सा कंफर्मेशन लेने के लिए let's go to hourly time frame and वहां पर स्टडी करते हैं। ओके, सो जब मैं अर्ली टाइम फ्रेम पे आया तो what I am saying कि यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि मल्टीपल सपोर्ट्स मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि double bottom, triple bottom type scenario मुझे देखने को मिल रहा है। उसके बाद what I am seeing एक अप, अपसाइड, अपसाइड आने के बाद हम लोग देख रहे हैं कि एक रिट्रेसमेंट, उसके बाद अगेन एक upside and right now it's forming again a retracement. So अगर ये प्रीवियस हाई के ऊपर क्लोजिंग ऑलरेडी दे चुका है, आप लोग इसे बाय कर सकते हैं। मैं बताता हूं बाय अबव, ठीक है, your buy above is 557, 557 के ऊपर you can go for a buy in this particular stock and the target should be around 11 rupees, 11 और 12 रुपीज का आपका टारगेट होना चाहिए, स्टॉप लॉस होना चाहिए and your target should be above this level, ठीक है। इसके ऊपर दो कैंडल क्लोज हो सकती है, उतना आप अपना टारगेट लेकर चल सकते हैं। और perfect entry levels and target and stop loss मैं आप लोगों को Telegram Channel पे प्रोवाइड करा दूंगा, so you don't need to worry, ठीक है। Our next stock is मैरिको, मैरिको की बात कर लेते हैं and daily time frame, let's open daily time frame. First of all we are seeing the Marico is trading in uprising channel, ठीक है। मैरिको एक अपराइजिंग चैनल के ऊपर ट्रेड कर रहा है एंड आप देख सकते हैं continuously it's making higher highs and higher lows, but अभी ये थोड़ा सा पॉज ले रहा है। पॉज लेने के बाद अब मैं देख रहा हूं कि एग्जैक्ट इसने अपने सपोर्ट वाली राइजिंग ट्रेंड लाइन को टेस्ट करा एंड अब ये अपसाइड की तरफ जा रहा है। अगर अपसाइड की तरफ जा रहा है तो हम लोग एज्यूम कर सकते हैं कि इसका जो टारगेट होगा that is the resistance of this uprising trend line, ठीक है। सो यहाँ पे, uh, just wait a second, if you move this deleted, cancel कर देते हैं, ओके। सो अब ओपन करते हैं अर्ली टाइम फ्रेम बिकॉज हमें एक ट्रेंड पता चल गया कि बुलिश है। अब हमें बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटीज फाइंड करनी है एंड उसके बेसिस पे फिर हम लोग ट्रेड करेंगे। सेम गोज विद हेयर, अब मैं भी यहाँ पर एक ही चीज देख रहा हूँ, एक up move and a retracement, again एक अप मूव एंड अ रिट्रेसमेंट। अगर ये दोबारा ऊपर जाता है और हम देखते हैं कि इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर क्लोजिंग दे देता है, then it's go for a buy, ठीक है। तब हम लोग बाय कर सकते हैं। हमारे जो प्रीवियस स्विंग हाईज हैं वो हमारे एक टारगेट हो सकता है। अगर मैं एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करने की कोशिश करता हूं तो मैं यहाँ पर देख रहा हूं, सी एक ट्रेंड लाइन, अगर इसका ब्रेकआउट आता है you have to go for a buy, first target and second target is this, ठीक है। कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। और next stock is Capli Point, Capli Point, just wait a second, या कैपली पॉइंट का भी मैं डेली टाइम फ्रेम को ओपन कर देता हूं एंड क्लियर बेसिस पे दिख रहा है ट्रायंगुलर पैटर्न का ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है, कंटिन्यूसली फॉलोइंग इट। इस यहाँ पर इसने एक बेस बनाया, एक ट्रिपल बॉटम बनाया, ट्रिपल बॉटम बनाने के बाद we seen an upside. Upside देने के बाद आप देख सकते हैं this is our previous resistance. मैं ऑलवेज आपको कहते आ रहा हूं कि यहां पर जब भी एक ब्रेकआउट देता है एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का या भी कोई भी चैनल का, जो प्रीवियस स्विंग हाई होता है उसे ब्रेक करेगा तो ही हमारा टारगेट आएगा। So this is our previous swing high, इसे ब्रेक करेगा then we can go for a buy, ठीक है। So let's open a early time frame. ठीक, ये हमारा प्रीवियस रेजिस्टेंस है, ऊपर गया, इट गेव अ रिट्रेसमेंट, अब दोबारा ऊपर जा रहा है। अगर यहां से दोबारा ऊपर जाना स्टार्ट करता है you can go for a buy, ठीक है। यहां पर आप लोगों को अच्छे लेवल्स प्रोवाइड हो सकते हैं। And our last stock is HCL Tech. Okay, so HCL Tech पे अगर मैं डेली टाइम फ्रेम को ओपन करता हूं तो यहाँ पर मैं कंसिस्टेंटली देख रहा हूं it's making higher highs and higher lows. उसके बाद मैं क्या देख रहा हूं, टॉप से एक फॉल, Pull back and a fall. फिर एक पुल बैक आया, नीचे आया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, ऊपर गया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक करा एंड फिर नीचे आया, प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, अगेन ये ऊपर गया। सो राइट नाउ अभी it's making continuously higher highs and higher lows. अब हमें कोई डिमांड जोन पे बाय करना है या सप्लाई जोन का ब्रेकआउट होता है तो हमें बाय करना है। So right now this particular stock is trading at its demand zone. So यहाँ पर हम एक अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं एंड उसके लिए मैं यूज कर रहा हूँ D early time frame. Early time frame पे मैं देख रहा हूँ कि मल्टीपल रिजेक्शंस हमें ऑन अ हायर साइड देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, एक मल्टीपल रिजेक्शंस हमें हायर साइड के अंदर देखने को मिल रहे हैं। सो जब ये लेवल ब्रेक होगा we can go for a buy, ठीक है। आपको मैं अगर क्लियरली यहाँ पर दिखाता हूँ आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। That is this is the support, ये मल्टीपल सपोर्ट था, ब्रेक हुआ, that support become resistance, resistance, resistance and resistance. So ये लेवल जब ब्रेक होगा this should be our targets and this should be our stop loss, ठीक है। तो perfect entry level, target and stop loss will be updated you in Telegram channel and वहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। प्लस अगर आपको 5 स्टॉक से ज्यादा और भी स्टॉक्स की नीड है ऑन intraday बेसिस तो आप हमारे Instagram को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Instagram पे मैं डेली 2 स्टॉक्स बताता हूँ और वहां पर भी आप लोग कल के मार्केट पे उस पर ट्रेड कर सकते हैं। चलिए निफ्टी बैंक निफ्टी के एक मैं डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं तो मैं उस पर आपको ज़्यादा नहीं बताऊंगा। अगर आपको उस वीडियो को देखना है एंड पूरी एजुकेशन इन्फॉर्मेशन है उसके अंदर तो आप लोगों को यहाँ पर आइकन दिख रहा होगा, इस वीडियो पे आप क्लिक कर सकते हैं। यही वीडियो है जिस पे लिखा हुआ है, अ, crash versus correction versus retracement. तो यहाँ पर आप लोगों को निफ्टी बैंक निफ्टी के टारगेट्स प्रोवाइडेड है, तो यहाँ पर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे। डेफिनेटली अगर आप लोगों को हमारी वो वीडियो पसंद आती है मल्टी, अ, टाइम फ्रेम एनालिसिस की तो लाइक करिएगा उस वीडियो को, बहुत सारे लोगों के साथ शेयर करिएगा। एंड अगर आप लोग लाइव मार्केट पे जिस तरीके से मैं ट्रेड करता हूँ, जिस चीज़ पे मैं ट्रेड करता हूँ, अगर आप लोगों को वो भी चाहिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। WhatsApp Number आप लोगों को नीचे मिल जाएगा या फिर हमें आप Telegram Channel पे भी मैसेज कर सकते हैं। तो मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ, मिलता हूँ आप लोगों से कल अगली वीडियो पे। Bye bye.